गर्मी के टाइम में हर मैला को दिक्कत होती है घर में रोटियां सब के लिए बनाना लेकिन आज ऐसी ट्रिक आपको साथ शेयर कर दी हूँ कि आप खुशी-खुशी कुछ ही देर में देर सारी रोटिया बना पाएंगे वो भी पूरी फैमली के लिए बहुत ही अची-ची ट् लगजाता है लेकिन होता क्या है इस अधर लिए फैमप घृदक और सब्सट कर दक्जाते हैं वबहों और हम वह लगाने के लिए ऑगली बार की लिए THIS वह संपों अपने क्लिप गए लगा देli हैं चुटा है तो sample बिल्कुल भी नीचे नहीं गिरेगा और आप दोबारा अच्छे तरीके से इस sample के पूरे pouch को यूज कर पाएंगे आइडिया अच्छा लगा है तो like जरूर किज़े का share जरूर किज़े का friend क्योंकि ऐसी चोटी चोटी tip हमारी काफी साथी money saving कराती है और हमारा समय भी बरबाद होने से बचाती है तो यहां पर देखी कितने अच्छे से हमने sample को organize कर दिया है next tip होने वाली है इस तरह के klature को लेकर तो हम लेडिशों के पास बहुत सारे klature होते हैं लेकिन होता क्या है ना हम इतनी लापर भाई करते हैं कि klature यूज करने के बाद कई भी रखा चोड़ जेते हैं कभी बैड पर कभी ड्रेसिंट टेबिल पर कभी कई कई भी कई और जब हमें दो बारा जरूत पढ़ती है इने इस्तेमाल करने के लिए हम खोशते हैं तो मिलते ही नहीं है अब एक जगा हो तो मिले ना तो आपने करना क्या है मैं आपको एक बहुत अच्छी सी टिप शेयर करने जारी हूँ अगर आपके पास भी काफी सारे klature है तो आपको लेनी होगी इस तरीके की एक चूड़ी काच की नहीं लेनी है मैटल की हो वो ले लिजागा या प्लास्टिक की हो वो ले लिजागा तो आपने यह ले लेनी है और अपने जितने भी आपको क्लेचर है आपके पास छोटे बड़े वो सब आप इस तरीके से इसमें सेट कर दीजिए यह देखिए जब यह इसमें सेट हो जाएंगे तो आपको इदर उदर खोजने की जर्वत भी नहीं होगी और आपको ध्यान रहेगा कि हमने अपने क्लेचर कहां पर रखे हैं अब इसमें और भी क्लेचर आप टांग सकते हैं नीचे उपर करके लड़ियां बना कर कि लगा सकते हैं और इसे अपने ड्रेसिंग प आपको पूरे घर में ये बिख्रे भी नहीं रहेंगे और आपको समय पाणने पर तुरंत मिल भी जाएंगे नेक्स्ट टिफ होने वाले हैं रोटी को लेकर हर महिला की यही प्रॉब्लम होती है कि गर्मियों में डेर सारी रोटी कैसे बना कि गर्मियों में बहुत ज़्या करें मैला का काम होता है किचिन का खाने बनाने का और घर में अगर सभी लोग रोटी खाने वाले हो तो फिर तो और ज़्या दिक्कत हो जाती है अब क्या करें मजबूर ये सब के लिए बना के देनी ही पड़ेगी तो आपको चड़ाने कड़ाई तावे को साइड में रख कड़ाई थोड़ी सी छोटी है तो इसमें तीन ही रोटी आ पारी है अगर कड़ाई थोड़ी सी और बड़ी होती तो एक रोटी और अभी आ सकती दीश में यानि के एक रोटी बनने के टाइम में हमारी एक बार में तीन रोटी बन जाएंगी तो है ना कितना फैदा है आप पूराने टाइम में जो हमारे बुजुर्ग होते थे इस ट्रिक का यूज करते थे और क्योंकि जुएंट फैंबली होती थी सब के लिए खाना बनाना पड़ता था तो इसी तरीके से फटा-फट सारे कामों को निम्टालिया जाता था यह नहीं होता था कि हमारे तरह कीचेन म बनाई जा रही है नहीं एक ही बार में तीन से चार रोटे आराम से पकाई जाती थी और पहले मिट्टी के चुले होते थे तो उस पर और बी जल्दी काम हो जाता था लेकिन हां ट्रिक के द्वारा होता था अब यह देखिए फ्रेंड एक ही बार मेरी तीन रोटे आप पक चुकी है आपको गैंस पर शेखने की जर्वत भी नहीं है कोई भी कप्ड़ा लेना है जिससे आप रोटी बनाती है साफ सुत्रा और उसे दबा दबा कर रोटी को शेख लेने क्योंकि कुछ घर में जो होती है ना डारेक्ट गैंस पर शेखिवी रोटी नहीं खाई जाती ह इस तरीके से रोटी को सेखा जाता है तवे के ऊपर ही तो आप कड़ाई में सेख लीजेगा यह देखिए मैं अकेली हूं सेखने वाली और एक ही बार मैंने तीन रोटी फटा फटी बनाके तयार कर दी है यह देखिए तो है ना कितनी अच्छी टीप से अब हमारा समय भी बचेगा और जो हमें में गर्मी में दिक्कत होती थी किचिन में खड़े होने में परेशानी होती थी बेहाल हो जाते थे वो भी नहीं होना पड़ेगा तो कैसा लगा यह आइडिया आपको मेरे इससाब से तो अच्छा लगा होगा फ्रेंड यासे ट्राइ कर सकते हैं आप आपको काफित पाया मिलेगा और सबको रोटियां भी आप बीना किसी दिक्कत के परशानी के बना गे देग्वाईगी जिखिक कहीं से पड़े ज़र्वत कहीं नहीं पड़े और हमाधी रोटियां अच्छे से सिक पपक गहीं है यह देखिए तो है न कितना बढ़िया काम है मैं ट्राय कर लेती हूं आप भी की जगा और आप गर्मी में ज़्यादा परेशान नहीं होंगी बहुत ज़्यादा गर्मी है गर्मी से थोड़ा सभी को दिक्कत हो रही है तो आप थोड़ा सा यूज कीजे श्ट्रिक को और अपने काम आसान क शेयर कर दिया है एक तरीका और अभी शेयर करूंगी आप सभी के साथ वो भी आपको बहुत अच्छा लगने वाला है न्यू है एक दम सायद किसी के दिमाग में कभी नहीं आयागा क्योंकि वो मेरी दिमाग क्यों पजह है तो मैंने सोचे चलो मैं खुद बनाती हूं तो म वो भी मैं आपके साथ शेयर कर रही हूं इस तरीके से आपको रोटी बेलनी है पहले रोटी बेलने के बाद आपने कड़ाई में डाल देनी है अलट पलट के दोनों साइट से आपको रोटी को सेख लेना है यह देखिए अभी इसमें दो रोटी और भी आ सकती है लेकिन व क्योंकि जल जल दी बनाएंगे तो आपको भी अच्छा लगएगा और आपको पूरी इन्फोर्मिशन इस छोटी ची वीडियो में दे भी पाऊंगे अब आपने लेना है पूरी छानने वाला जारा ये भी हम सभी के किचिन में होता ही है अब देखे डारेक्ट आपको गैंस पर रोटी शेखने की जरुवत भी नहीं पड़ेगी इसमें आप रोटी रखेगा सेखने के बाद कड़ाई में सेखिए मैंने चाहे आप तबे पर सेखे कोई बात नहीं है और इस तरीके साब जारे में रखे सेखिए क्योंकि जो रोटी सेखने वाली जाली होती है ना सभी के किचिन में नहीं होती है मेरे पास भी नहीं है तो मैंने सोचे चलो आज इसे ट्राय करके देखते हैं कैसा काम होता है हलके का हलका है एकदम हाथ में भी कोई इसका वेट नहीं पड़ रहा है और आसानी से हमारे रोटी फूल भी रही ह और अच्छे से सिक पक भी गई हैं दोनों तरफ से, आप देख लीजेगा, तो है ना कितना कमाल का आइडिया, काम को करने में भी थोड़ा सा मतलब अच्छा लग रहा था, क्योंकि आज न्यू ट्रिक मैंने कुछ यूज की थी, और काम को करते समय मुझे पता भी निचे वैसे ज्यादा देर नहीं हुई थी, कुछ ही टाइम में मैंने काफी सारी रोटियां बना ली थी, यह देखी स्रेंड मैं आपको दिखा भी दे रही हूँ, बहुत अच्छे से हमने रोटियां अपनी बना ली है, तो आसा करती हूँ, यह वाल त्रीक आपको अच्छी लग तो इसी तरीके की helpful वीडियो फिर आएं फिर आप तभी के लिए मैं लेकर आऊंगी, comment box में मुझे, यह जरूर लिख दीजगा कहां से आप मेरी वीडियो को watch कर रहा हैं, घंटी को दबा कर आल पर set जरूर कीजगा, ताकि जब भी कोई नई वीडियो upload करूं, उसकी सूचन आपको सबसे पहले मिले, तो फिर मिलूंगी फ्रेंड नई वीडियो साथ अपता के लिए आगया दीजिए, राम राम जी